हेलो बच्चो नमस्कार चलिए आज हम 10.2 13.2 के आगे कोश्चन्स करते हैं और आज इसको खतम कर लेते हैं ठीक है चलिए शुरू करते हैं बच्चो कोश्चन नमर फिफ्थ के रहाँ वैजल इन दा फॉर्म आफ इनवर्टिड कोन बच्चो एक इनवर्टिड कोन है हमारे पास ठीक है इस हाइट इट सेंटिमीटर इसके हाइट बच्चो एट सेंटिमीटर है अब कह रहा है विच इस ओपन और रेडियस रेडियस कह रहा है फाइव सेंटिमीटर है ठीक है अब कह रहा है अगर इसको पूरी तरीके से पानी से भर दे इसको पूरा हमने पानी से भर दिया पानी से भर दिया अब कह रहा है इसके अंदर हमने छोटे छोटे भई marbles डाल दिए spherical marbles डाल दिए ठेक है इस तरीके से marbles डाल दिए जिनकी radius हर marble की radius हर marble की radius 0.5 cm है ठेक है और जब हमने इसको marble को डाला तो इसमें से 1 फोर्थ पानी पूरे का volume का 1 फोर्थ पानी ठेक है 1 फोर्थ पानी बाहर निकल गया है तो बताओ कितने हमने इसमें लेड़ सॉट मतलब क्या वही कि इसके अंदर हमने कितने मार्बल्स डाले कितने कंचे डाले ठीक है चलो गए ठीक है है हाइट ऑफ कौन कि एट सेंटीमेटर संकू क्यों चाई ठीक है उसके बाद रेडियस ऑफ कौन 5 cm ठीक है संकू की तरिच्च्या संकू की तरिच्च्या ठीक है नौ रडियस ऑफ लड़ सॉट या मार्बल निकलो 0.5 ठीक है कि तरिच्या अब क्या करना है अब देखो निकालना है क्या नंबर ओफ मार्बल्स कंचो की संख्या तो कैसे निकालेंगे नंबर मार्बल्स कैसे लिखा लेंगे जितने कंचे हमने डाले उतना ही पानी गिरा क्यों क्योंकि कंचे डालने के बाद one fourth volume खाली हो गया तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि भई जरूर इस कंचो का volume इसके one fourth volume के बराबर होगा तब ही तो खट गया तो इसका मतलब one fourth volume of korn upon me volume of each marble ठीक है जी हिंदी वाले क्या बोलेंगे हिंदी वाले बोलेंगे एक बटा चार संकू का आइतन बटे में प्रते कंचो का आइतन तो एक बटा चार मॉर्बल का एक बटा तीन पाई बड़ा आर स्क्वेर एच अपन में फोर पाई बाई थरी पाई छोटा क्यूब तो यह हो जाएगा भाई पाई बड़ा आर का स्क्वेर बड़ा आर कितना है भाई बड़ा आर है पांच का स्क्वेर एच कितना है आठ अपन में चारतिया बारा और यह हो जाएगा फोर पाई आर आर कितना है एक ब पांच का स्क्वेर पांच का स्क्वेर 25 गुने में आठ बटा बारा पलट गया तीन वहां चार पाई एक बटा दो एक बटा दो ठीक है अब देखो क्या होगे वह तीन चोक के बारा ठीक है अब यह दो भी पलट जागए उपट और यह पाई से पाई कट गया तो 25 गुने में आठ यह भी वह बटा जाएगा तू यह नीचा जाएगा चार गुना चार ठीक है तो यह भी कि आठ गया तो पत्चिस फिन्हुने में दो गुने में 2 तो यह आगे कितना अलएंट्रड झाल झाल चलिए बच्चो डेक्स वोशन करते हैं अगला कोशन वच्चो सिक्स्त एक आयरन एक सॉलिड आयरन पोल है ठेक्स एंडर जिसकी हाइट टूट्वेंटी सेंटिमेटर हैं और बेस उसका 24 सेंटिमेटर उसी के ओपर एक और सिलेंडर है जो 60 सेंटिमेटर का है 8 सेंटिमेटर उसकी रेडियस है भुझे, find the mass of pole भुझ, pole का mass निकालना है अगर एक सेंटिमेटर क्यूब आज इड गराम के बराबर है तो बहुत सिम्पल कोशन बहुत सिम्पल है भुझ, भृई, वैरी सिम्पल अब भुझ, mass निकालना है तो mass होता है volume मास होता है, volume ठीक है क्योंकि मास तभी निकल सकता जब वाल्यूम का रिलेशन हो चलो भाई, देखो हाँ जी सबसे पहले मैं फिगर बना देता हूँ ये बड़ा वाल्यू अब इसी पे ये हो गया, इस तरीके से दिया हुआ ठीक है भाई बच्चो यहां से कोशन करना सुरू करूँ हूँ अब कह रहा है इसकी हाइड है 220 और डायमीटर है 24 सेंटीमीटर ठीक है अब कह रहा है, इसकी हाइड है 60 सेंटीमीटर और रेडियस है 8 सेंटीमीटर ठीक है तो कह रहा है कि इसका वोल्यूम बताओ, ठीक है जी, बात खतम डायमीटर सेंटीमीटर तो कितना भई 24 सेंटीमीटर बड़े बेलन का व्यास तो कितना रेडियस ओफ लार्जर सेंटीमीटर 12 सेंटीमीटर हाफ हो जागा ना बड़े बेलन की तरीच्या ठीक है, अगला हाँ हाइट ओफ लार्जर सेंटीमीटर तो कितना भई 60 सेंटीमीटर यहां पर लिखो एच बड़ा यहां पर लिखो आर बड़ा ठीक है, बड़े बेलन की उचाई ठीक, अगला हाँ नहीं, 60 नहीं है स्वरी, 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 220 अगला है, हाइट ओफ इस्मॉलर स्मॉलर स्मॉलर सिलेंडर यहां एच, 60 सेंटीमीटर छोटे छोटे बेलन की उचाई ठीक है अगला क्या बचा भाई हाँ, आई टीवाच की अगला रेडियस रेडियस ओफ इस्मॉलर सर्कल, स्वरी सिलेंडर यहां छोटा आर, 8 सेंटीमीटर ठीक है छोटे बेलन की द्रिज्या आप निकालेंगे वाल्यूम ओफ पोल वाल्यूम ओफ पोल खंबे कायतन ठीक है, तो कैसे वाल्यूम ओफ लार्जर सिलेंडर प्लस वाल्यूम ओफ स्मॉलर सिलेंडर ठीक है हिंदी में काय लिखेंगे, बड़े बड़े बेलन का आइतन, प्लस छोटे बेलन का आइतन, तो पाई मि bean ओढ़ा ह्प्लसवप आइच चोटे अर्फ इसध़ चोटा भी के तना बारा का स्कूर बढ़ा है जो कितना डेस था पाई तो पॉमन आगया चोटा अर्फ इस्वारअ र कितना भी अर्ड है और यह कितना था 12 नहीं 60 ठीक है 3.14 144 गुने में 64 60 ठीक है 1 गुने 15 नहीं 13 गुने प्पराएब 15 जहीं 16 जहीं 16 जहीर दीक है चलिए देखो इदर तो क्या करने है यह मंटिप्लाइब कर दिया इसके मंटिप्लाइब इसर इससे करेंगे इससे क्या करेंगे मंटिप्लाइब कर देंगे तो क्या करेंगे वाई 3.14 मंटिप्लाइब बै 35520 तो यह आगया 111 इतने संटिमेटर क्यूब इतने अब देखो कोशन में बोला है अब से कोशन में बोला है अब से के भाई एक संटिमेटर क्यूब आठ ग्राम के बरावर तो एक एक पास तीन दो गुना आठ संटिमेटर क्यूब इस इक्वल टू 1 1 1 5 3 2.8 इंटू में एट इतने ग्राम हो जाएगा तो आट तो चौट का चार रहेंगे अच्छे आट दूनी सोल अच्छे बाइस का दो दो आट एक नो इतना तो इतने ग्राम अब इसको किलो ग्राम में बदल लो इसको इसको किलो ग्राम में बदल लो किलो ग्राम में कहता है बदलते हैं हजार से डिवाइड करके तो किलो ग्राम हो जाएगा तो बस एक दो तीन पॉइंट करो आट नो दो पॉइंट दो छे दो चार क् किलो ग्राम इतना अचला जाएगा तो यह बोल इतने किलो के हैं ठीक है करो नकरली 8 कोशन नमर सेवन देखी वाई इसका लास्ट कोश्चन है यह ठीक है फिर यह खतम यह यह खतम हो जाएगा करना 13.2 फिर 13.3 शुरू करेंगे देखो वाई सेवन्त कोश्चन देखो क्या रहा है एक सॉलिड राइट सर्कुलर कौन है हाइट 120 सेंटिमेटर 60 सेंटिमेटर इस्टेंडिंग ऑन हेमिस्वेर ठीक है और रेडियस 60 सेंटिमेटर ठीक है लो वाई यह यह एक हैमिस्वेर है इसके उपर एक कौन है है कि इसके रेडियस शिश्टी सेंटिमेटर है इसकी हईड भी 60 cm हो जाएगी और इसकी हाइड जो है वह 120 सेंटिमेटर है की अब कहरे है कि इसे एक राइट सर्कुलर स्लेंडर में डाला गया ऐसा डाला गया कि वही यह इसको बिलकुल कर रहा है और इसके bottom को भी touch करने लग गया ठीक है इसके bottom को भी touch करने लग गया ठीक है जी ऐसे बिल्कुर इसके top को और bottom को ऐसे touch कर रहा है इस प्रकार इस पूरे की हाइड जो हुई वह 180 सेंटीमेटर हुई और इसकी जो रेडियस है वह भी 60 सेंटीमेटर है तो कहरा बताओ कि जब इसको इसके अंदर डालेंगे तो कितना पानी बाहर निकल इसमें बचेगा तो अब इसी बात है है कि जो स्लेंडर का वॉल्यूम है उसमें से माइनस कर दो इन दोनों का वॉल्यूम तो उतना ही पानी इसके अंदर बच जाएगा ठीक है चलिए तो सिंपल है भई रेडियस ओफ कौन हैमिस्वेर एंड सिलेंडर तो कितना भई 60 सेंटीमेटर संकू बेलन और अर्द विरित अर्द गोले कित रिज्या तो दीवी आपको हाइट ओफ कौन 120 सेंटीमेटर संकू क्यों चाहिए हाइट ओफ स्लेंडर 180 सेंटीमेटर बेलन क्यों चाहिए अब क्या करना है वॉल्यूम ओफ रिमेनिंग वाटर लेफ्ट इन दा सिलिंड्रिक सिलिंडर बेलन में बचे जल का आईतन कैसे लिए लिएगे वॉल्यूम ओफ सिलिंडर माइनस वॉल्यूम ओफ क्यों प्लस वॉल्यूम ओफ हैमिस्फेयर हाँ थटो इस तरीकते करेंगे हिंदी वाले क्या लिखेंगे बेलन का आयतन माइनस ब्रैकेट संकू का ये Switch न स्कषर ह प्लस अर्थ गोले कायतने तो ये आइगा पाई पाई आर SLE wine square h ह बढ़ा होगा येो होगा वन बाई थ्री पाई आर स्क्षर H प्लस टू बाई 3 पाई आर क्यूब ठीक है तो पाई-r स्कूर ह माइनस पाई आर square अंदर रखो h upon में 3 h upon में 3 plus यहाँ पर क्या होगा 2 by 3 और यह r यह रह जाएगा ठीक है अब यहाँ solve कर दो sum में से pi r square common ले लो pi r square common अंदर बचेगा h minus h upon 3 minus 2 r upon 3 इसके नीचे कुछ नहीं दो 1 put करो देखो pi क्या लेना है तो pi है 22 बटा 7 r है तुमारा 60 गुने में 60 बड़ा h है तुमारा 180 यह है तुमारा 120 120 बटा 3 और यह true r कितना 60 बटे में 3 यह गड़ गया 40 यह गड़ गया 20 तो 22 बटा 7 गुने में 36 ठीक है गुना 180 माइनस 40 20 माइनस 60 ठीक है तो 22 बटा 7 गुने में 36 300 और 120 ठीक है सब के मंटिप्लाई करेंगे इसे कर दो 22 चिक 22 एक सो बटेस का 2 ठीक है रह गया एक सो दस जीरो ग्यारह और बारस अत्य चरास्थी चरास्थी और ग्यारह कितने हो गए इंचानवे बटा साथ इसे काट दो एक दो एक चार ठीक है आठ पांच साथ पॉइंट एक चार ठीक है तो इतने सेंटीमीटर क्या जागा बई क्यूब इतना ठीक है तो यह आंसर है बच्चो कर लो यह आंसरे एक उन बच्चो कुछ गडवड़ होई यह देखो 40 40 माइनस 22 या 40 यह आएगा न और यह हो जाएगा फिर 180 माइनस 80 और यह देखा बाइस वटा साथ गुने में 3600 और यह जाएगा सो ठीक है तो जाएगा बाइस चिक के एक सो बत्रीस का दो रह गया तेरा ठीक है और है जीरो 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 और साथ अब काटो इसको वन वन ठीक है फिर word one one और टू दियस को थ्री एक सको दिया एक ठीक है तिकी सब्सक्राइब करना दो और छेशल्ट और एक शेल्सको कि आठ चार पांच पांच साथ इतने ही है तो इतने सेंटीमिटर क्यूब अगर मीटर क्यूब में करना हαι तो मनें आपको बता ही रखा है कि एक मीटर में सो सेंटीमीटर और एक मीटर क्यूब में दस हजार सेंटीमीटर क्यूब ठीक है स्वरी एक मीटर स्क्वाइर में दस हजार सेंटीमीटर स्क्वाइर और इसमें इतने सेंटीमीटर क्यूब तो बस एक एक तीन एक चार दो आठ पांच साथ और इसको दो दो चार दो छे इतने से डिवाइड कर दो तो एक दो तीन चार पांच छे वन पॉइंट वन पॉइंट वन थ्री वन इतने मीटर क्यूब आंसर आ गया कर लो कर लूब गर लूबाद तो आप। झाल झाल चलिए भई देखेंगे तेरा कोशन नमबर फर्स्ट थर्टीन पॉइंट थ्री अच्छो बचले दो दिन से मैं वीडियो नहीं डाल पार था क्योंकि लगातार क्या हो रहा था कि हम जैसे वीडियो बना रहे थे और बनाने के बाद अपलोड कर रहे थे तो नेट की वज़े से वह बार बार अपने आप कैंसिल हो जाती थी और जब हमने उसको सही से उसकी फ फॉर्मेटिंग में हमें मेम्री कार्ट के अंदर भी अलग से फॉर्मेटिंग करना पड़ी जिसकी वज़ेसे वह वीडियो था हमें डिलीट करनी पड़ी ठीक है तो हमारा काम और बढ़ गया उल्टा तो इस चीज के लिए थोड़ी शमा माफी ठीक है और दो दिन के और जैसा कि आपको पता ही है अभी फिलाल आपने देखा है कि नोटिस आगिया है कि पेपर के लिए डेट सीट फरवरी से पहले हमें मिलेगी नहीं है ना फरवरी के बाद ही मिलेगी तो बस यह है कि वैच्छो जो भी हमने पढ़ा है उसके रिवीजन जाद अच्छे से करो तो जड़ा बैतर है क्योंकि हमने बीश चैप्टर कर लिया वह मैटर नहीं करता है ठीक है अब पहले मैटर यह करता है कि उन बीश चैप्टरों में से कितने चैप्टर को हमने पक्का कर लिया ठीक है अगर हम भाई बीश चैप्टर है और सारे चैप्टर माल लीजिए पां आपने कोई पांच चैप्टर भी बहुत अच्छे से पक्ये कर रखे हैं प्रैक्टिस करके ठीक है? तो ये समझ लीजिए कि उन में से कोई सभी कोश्चन आ जाए और आपकी इतनी अच्छी प्रैक्टिस है कि कोई सभी कोश्चन दे दे एक्जामीनर अब कर देंगे तो इसका मतलब ये हुआ कि उसमें से पांच चैप्टर अगर आपके पक्या है तो पांच बाज नमबर पांच नमबर आपके कहीं नहीं गए ठीक है? तो इसलिए हम पांच नहीं करेंगे हम पूरे बीस करेंगे लेकिन पीछे की रिविजन भी उतनी ही जरूरी है जितना हम आगे बढ़ते चले जा रहे है ठीक है? जैसे मुझे पता है 10th किलास में ऐसा होता है कि हम सोचते जल्दी जल्दी कोर्स खतम हो जाए जल्दी जल्दी कोर्स खतम हो जाएगा तो उससे कोई फर्क नी पढ़ता बच्चो ठीक है? सिर्फ कोर्स खतम होने का एक ही फर्क ये पढ़ता है कि आपको उस टॉपिक के उस लेबस के सारे टॉपिक के नॉलेज आ चुका है, ग्यान आ चुका है बस अब उसको अपलाई करने के उपर है कि आप अपलाई किस तरीके से करते हैं तो अगर आप उसे बहुत अच्छे से प्रैक्टिस में लाएंगे तो मुझे नहीं लगता कि कभी भी आपको फिर अधर कुछ भी करने की जूरत पड़ेगी आप बहुत ही सेलेक्टिड चीजे करें और प्रैक्टिस करते रहे जो मैं करवार हो बस उसको करें और लास्ट में जो मैं कुछ बुक्स बताऊंगा कुछ क्या एक ही बुक बताऊंगा बस आप उस बुक की प्रैक्टिस कर लीजेगा आपके नंबर आपको खुद दिखाई दे देंगे ठीक चलिए तो कोर्शन नमर फ़र्स्ट 13.1 का फ़र्स्ट के रहा अब मैटलिक स्वेयर ऑफ रेडियस 4.2 सेंटीमिटर तो क्या दिक्कत है बई देखो कह रहा है एक मैटलिक स्वेयर है यह एक स्वेयर है जिसका रेडियस 4.2 सेंटीमिटर है 4.2 सेंटीमिटर है अब इसको पिगला कर रीकास्ट किया गया ठीक है और किसमें बदला गया स्लेंडर में एक सिलेंडर में बदला गया ठीक है जिसकी रेडियस अब किवर 6 सेंटीमिटर हो गई ठीक है तो कह रहा है इसके बताओ हाइट कितनी होगी इसके हाइट कितनी होगी तो बच्छो एक बात याद रखना जब भी एक 3D सेप को मैल्ट करके कनवर्ट करके रीकास्ट करके दूसरे में बदला जाता है तो उस जगा पे एक चीज तो होती है है फिक्स जिसका नाम है वॉल्यूम ऑल्वेश क्या फिक्स होएगा वॉल्यूम जो होगा वह फिक्स होगा ठीक है आई तन कि इस्थिर होगा ठीक है ना तो चलिए रेडियस ऑफ इस फिर तो इसको बोलेंगे आरवन तो 4.2 सेंटीमिटर ठीक है गोले की तरिज्या उसके बाद रेडियस ऑफ सिलेंडर 6 सेंटीमिटर बेलन की तरिज्या ठीक है ना अब हमें पता है कि वॉल्यूम ऑफ कौन बराबर होगा वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर के यह फिक्स है तो वॉल्यूम ऑफ कौन मतलब 1 बाई 3 पाई आर वन का स्क्वेर ठीक है सुरी गलत बोल दिया कौन नहीं है स्वेर है सुरी बच्चों फोर बाई 3 पाई आर वन का क्यूब और इसका पाई हाई आर टू का स्क्वेर एच पाई से पाई कट गया थी यहां डिवाइड कर रहा है वहाँ आए जा करें मंटिप्लाइग फोर आर रवन कितना है इदा 4.2 का cube r2 कितना है 6 का square h हमें पता नहीं लेकिन 3 यह दिवाइड करते हैं इदर आके multiply करेगा तो 4 into 4.2 into 4.2 into 4.2 बराबर 3 into 6 into 6 into h भाई देखो 6 से इसको काटूँगा 0.7 सिक से इसको काटूँगा 0.7 3 से इसको काटूँगा आएगा 1.4 तो h की वैल्लू आ गई h की वैल्लू आ गई 4 into 1.4 0.7 0.7 तो multiply करो 4 into 1.1 यानिकी 7 749 तो 0.49 अब क्या करो 149 जोदा निम्में कितना होता बच्चों 126 तो 6 रह गया 12 चौच कितना होता बच्चों 56 चौपन और 12 कितने होते हैं 68 का 8 रह गया 6 चौदे गम 14 यहां अब क्या है तो वही इसके कर दिया जीरो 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 फरक्र नह कितने वाला तो इसका मतलब 149 किजना होगी बच्चों यह सौदानिम में 126 रह गया 12 चौद चौपन चौपन और 12 चौपन और 12 कितने होते बच्चों 68 तो यह एक दो तीन तीन के बद पॉइंट तो जीरो यह अब चार देगर दो छे चौच चौच चौबिस का चार रह ग तो इतने सेंटीमीटर इसकी हाइट आ गई 2.744 सेंटीमीटर यह किसके हाइट है वही बेलन की ठीक है करो करो झाल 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 चलो वे वेच्चो next हाँ जी अगला कोशन देखते हैं देखे बच्चो second question आप कर सकते हैं ट्राई करना तर्ड कर सकते हैं कर तो देखो कर रहा है कि 20 मीटर गहरा को आएं यह लोगी तो को आपको पताई है कौन से से प्रोटा है कि यह बीज मीटर गहरा को आप ठिके औरcore साथ मीटर सका डायमीटर 7 गडायमीटर 24 जो इस से मिट्टी निका अधिना इस वने क्या बना दिया एसे एक चबूतरा बना दिया किजिर जिसकी लेंट्त है 25 मीटर में 12 विड है 14 मीटर तो कि I should say ठीक है तो इसमें भी एक बात कौमन है बच्चो क्या कि जो भी इसमें से मिट्टी निकाली होगी बना दिया गया मतलब प्रूर्टाइश्ट कर दिया गया तो रीकाश्ट का मतलब क्या हो वाल्युम Acts तो वाल्युम फीक्स तो क्या करेंगे है सबसे पहले है हाई डैप इप्धि औफ वलब या स्लिंड्री कल वल ऐसे लिख लेना तो कितंगा बीस मिटर बेलनाकार कौए की गहराई बड़ा है ठीक है डायमीटर ओफ वैल तो कितना वही सैवन मीटर हुए कव्यास रेडियस ओफ वैल साथ बटा दो मीटर ठीक है कोए कि तरिच्या कोए कि तरिच्या थेक है नाओ लेंट ओफ प्लेटफर्म वैस मीटर जब उतरे की लंबाई कि लेंथ ब्रेथ ब्रेथ ऑफ प्लेटफॉर्म तो कितने हैं चौदा मीटर ठेक है जबूतरे की चोड़ाई और वागी हाइट तो हमानी ही है तो बस वॉल्यूम ओफ वैल इस एकवल टू वल्यूम ओफ लेटफॉर्म ठीक है चबूतरे का आयतन बराबर कुए का आयतन तो कितना होगा पाई बड़ार यह नि बड़ार क्या जोटा यार जोटार बड़ा एच और इसका एल इंटू बी इंटू एच ठीक है तो पाई बाईस बटा साथ आर साथ बटा साथ से ये कटा दो ठीक है साथ से एट का चाओधा ढूसे कटया दस दोसे कट क्या पांच पांच बड़ाबर टू एच इधर आ गया दो तो एच कितना आगिया फानच वटा दो 202 मीटर 25 म चोचले जाये जाय lot इस फ्रकार से यह ने चप्टर कवर किया है छलिए तो आप question number fourth try करेंगे fifth try करेंगे sixth try करेंगे seventh try करेंगे बस इतना try करना आपको ठीक है बागी सारा next class में करवाँगा आपको ठीक चलो बाई